Free fire India install करने से पहले ये वीडियो पूरा देखना। क्योंकि ये वीडियो कंप्लीट होने वाला है Free Fire India के ऊपर। लाइक किस तरह से आपको Free Fire India को इंस्टॉल करना है और किस तरह से Free Fire India के अंदर लॉग इन करना है। और जो आपका क्वेश्चन रहता है कि फ्री फायर मैक्स की आईडी को Free Fire India में कैसे ट्रांसफ़र करना है तो अभी वो भी बता दूँगा तो कोई भी स्टेप को मिस मत करना। और साथ ही में मैं आपको ये भी बताऊँगा कि Free Fire India के अंदर कौन कौन सी चीजें रिटर्न भी आने वाली है। लाइक आपको ऑयल बैरल के बारे में पता है, अपने टीममेट को ट्रोल करने के लिए सबसे बेस्ट चीज थी ये। एंड और भी बहुत सारी चीजें जो कि Free Fire India के अंदर वापिस आने वाली है। तो यस, आज की इस वीडियो में बहुत मजा आएगा। बाकी यस, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक सब्सक्राइब कर देना यार, ये सब कर दिया करो बिना बोले, ठीक है। बाकी चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ना हम लोग बात कर लेते हैं फ्री फायर इंस्टॉल के ऊपर। बाकी लॉगिन वॉगिन कैसे करना है वो बाद में बताऊंगा, फिलहाल हम लोग इंस्टॉल के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये बात तो आपको पता है कि अगर आप अभी Free Fire India को सर्च करते हो, Free Fire India, Free Fire Max नहीं, तो इसमें भी सर्च में हमारा गेम नीचे आ रहा है। देखो हल्का नीचे करोगे तब जाके गेम आ रहा है Free Fire India, जो कि अभी प्री रजिस्ट्रेशन पे है। अब आप गेम को कब download कर सकते हो ये तो मैंने ऑलरेडी पिछले वीडियो में बता दिया था, एंड जिनको नहीं पता उनको मैं आज भी बता देता हूँ। एक नवंबर को आप लोग गेम को download करके खेल सकते हो। पर जितना आसान आप लोग सोच रहे हो असल में इतना आसान है नहीं। चलो मैं आपको कंप्लीट पूरा समझा देता हूँ, बट उससे पहले मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कैसे आप गेम खेल के पैसे कमा सकते हो, वो भी सबसे best app one x bet पे। तो जो भी मैं बताऊंगा ध्यान से सुनना, क्योंकि अभी मैं आपको सारे के सारे सीक्रेट स्टेप्स बताने वाला हूँ, कैसे गेम खेलना है, कैसे पैसे कमाना है। आपको ज्यादा कुछ नहीं करना, बस गेम के रिजल्ट्स को आपको प्रेडिक्ट करना है और आपके रिजल्ट्स सही हुए तो आप विनर बन जाओगे और इन्हीं प्रेडिक्शन से आप बहुत सारे पैसे कमा सकते हो। और अगर आपको भी अपने सपने पूरे करने हैं तो आप वन एक्स बेट पे आके वन एक्स गेम ट्राई कर सकते हो। One x bet world wide एक नोन प्लेटफॉर्म है, ह्यूज हिस्ट्री और ट्रस्ट के साथ, क्योंकि बहुत सारे सेलिब्रिटीज वन एक्स बेट के पार्टनर्स हैं। और आप मेरा प्रोमो कोड जरूर यूज करना, और अगर आपको ही मेरी तरह विन करना है तो आपको लिंक पिन कमेंट में मिल जाएगा। ध्यान रहे, अगर आप मेरा promo code Shubh one X use करोगे तो आपको मिल सकता है winning bonus up to one sixty nine thousand rupees. और विड्रॉल प्रोसेस भी बहुत ही सिंपल है, तो जल्दी से जाओ एंड पैसे कमाओ। ओके, तो यार सबसे पहले ना मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बता देता हूँ कि Free Fire India को download करने के बाद एक्चुअली में क्या क्या करना है, ताकि आप सक्सेसफुली फ्री फायर की आईडी Free Fire India में एंड मस्त तरीके से खेल पाओगे। उसके बाद कौन कौन सी चीज़ें रिटर्न आएगी वो भी बता दूंगा, ठीक है ना। अब देखो, जब आप first time Free Fire India को download करोगे ना तो आपके सामने लॉगिन पेज आएगा। अब देखो, जब नेपाल और बांग्लादेश इंडिया सर्वर से अलग हुए थे ना, तो जो बांग्लादेश और नेपाल वाले बंदे थे ना, उनके लिए एक एक्सक्लूसिव इवेंट आया था जहां पे उनको प्री रजिस्ट्रेशन करना था ताकि वो लोग उनकी आईडी बांग्लादेश सर्वर में ट्रांसफर हो सके। तो आपके दिमाग में ऐसा कुछ जरूर आया होगा कि जो इंडिया सर्वर है, जो Free Fire India आ जाएगा तो, तो क्या फ्री फायर मैक्स के अंदर भी इसी टाइप का कुछ इवेंट आएगा जहां पर हमें पहले से ही प्री रजिस्टर करना होगा। प्ले स्टोर की बात नहीं कर रहा हूं मैं, मतलब गेम के अंदर जैसे बांग्लादेश वालों को करना पड़ा ना जो नेपाल में गए, तो वैसे क्या Free Fire India के लिए भी होगा? तो यार इसका आंसर है नहीं, क्योंकि फ्री फायर का इंडिया का ही सर्वर है। गाइस आप लोग एक चीज़ नोटिस करो कि बांग्लादेश का कोई स्पेशल गेम नहीं आया था फ्री फायर बांग्लादेश करके, वो फ्री फायर के अंदर ही सर्वर चेंज हुआ था। तो Free Fire India का सर्वर थोड़ी ना चेंज हो रहा भाई।
सर्वर जो आप खेल रहे हो सर्वर तो यही रहेगा, बस गेम का लोगो या फिर पूरा का पूरा गेम चेंज हो रहा है, समझ रहे हो बात यहाँ पे। और यार एक चीज़ अगर आप और नोटिस करो तो यहाँ पे प्री रजिस्टर रिवॉर्ड भी है। लाइक अगर तीन मिलियन बंदे प्री रजिस्टर कर लेते तो उनको एक स्कार्फ मिलता, एंड अगर आठ मिलियन कर लेते तो उनको स्किन मिलता है, ठीक है। तो क्या Free Fire India का जो प्ले स्टोर पर प्री रजिस्टर चल रहा है, जैसे बीजीएमआई जब आया था तो उनके भी गेम में प्री रजिस्टर कुछ रिवॉर्ड मिला था, तो Free Fire India का कुछ होगा? तो हाँ बिल्कुल होगा भाई, जब Free Fire India आएगा ना तो आपको प्री रजिस्टर का रिवॉर्ड मिलेगा। तो जिन्होंने भी अभी तक प्री रजिस्टर नहीं किया वो कर लेना। एंड बाकी एक और बात कि यहाँ पे आपने देखा ना तीन मिलियन या फिर आठ मिलियन लोगों को प्री रजिस्टर करने पे रिवॉर्ड मिल रहा था, तो Free Fire India का कुछ ऐसा होगा? क्योंकि यार देखो अगर ऐसा कुछ होगा तो हमने तो ऑलरेडी वो चीज़ कर रखा है भाई। मजाक से हट के बताऊं, अभी तक ऑलमोस्ट 80 मिलियन प्री रजिस्टर्ड हो चुका है <laughs> भाई। मजाक से हट के इतना तो अदर गेम्स के डाउनलोड नहीं होते जितना प्री रजिस्टर है Free Fire का। बट यस अगर कुल मिला के बात बताऊं तो 80 मिलियन मतलब देखो बांग्लादेश को कितना चाहिए था, 8 मिलियन, बट Free Fire को बिना कुछ बोले ही 80 मिलियन है, समझ रहे हो। तो हम लोग को प्री रजिस्टर रिवॉर्ड तो 100% कंफर्मली मिलेगा। अब क्या मिलेगा वो अभी तक पता नहीं यार, बट देखते हैं क्या मिलता है। तो देखो मैंने दो चीज़ तो आपको बता दिया। पहला, एक नंबर को जब गेम आएगा आप डाउनलोड करोगे तो आपको ना सबसे पहले एक कंफर्मली मांगेगा, वो क्या कंफर्म मांगेगा वो आप लोग उसी टाइम देख लेना, बट उसको आपको कंफर्म कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको अपनी मेन आईडी जो Free Fire मैक्स में फेसबुक या फिर गूगल जो भी अकाउंट है ना, उस मेन अकाउंट से लॉगिन कर लेना Free Fire India को। जो अभी आप Free Fire मैक्स या फिर नॉर्मल Free Fire खेलते हो, जैसे ये खुलता है ना सेम वैसे ही खुलेगा, कोई डिफरेंट नहीं होगा गेम। अगर आप सोच रहे हो कि Free Fire India में कुछ डिफरेंस होगा, डिफरेंट कुछ मोड आएगा, नहीं, सेम Free Fire मैक्स जैसा ही खुलेगा। बस फ़ायदा ये होगा कि आपको लैग का इशू, पिंग इशू, ये सब पूरा फिक्स हो जाएगा। ये सब आपको एकदम, अगर भाई फ़ोन में कमी है तो वो तो कुछ नहीं कर सकते, बट गेम में आपको ये सब चीज़ों की कमी नहीं देखने को मिलेगी। एंड हाँ, जो एज वेरिफिकेशन है ना गाइज, ये आपको एक बार और करना होगा। लाइक जैसे आपने किया था ना अठारह प्लस और अठारह से नीचे, ये वाला आपको वापस से करना पड़ेगा एज वेरिफिकेशन। ये वापस से Free Fire India में आपसे पूछेगा। एंड जो ऑरेंज डैमेज अभी किया गया ना, आप में से बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था कि भाई Free Fire India को इसलिए बैन किया गया था क्योंकि बच्चों के दिमाग पे असर पड़ रहा था लड़ाई धराई के लिए, एंड इसी के कारण रेड डैमेज को इंडिया सर्वर से रिमूव कर दिया गया था। तभी तो वीपीएन वीपीएन लगा के आप लोग रेड डैमेज ला रहे थे, बट अभी रेड डैमेज को हल्का सा ऑरेंज करके, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, हल्का सा ऑरेंज करके ये लोग रिटर्न ला दिए। तो क्या Free Fire India में ये रेड डैमेज कंटिन्यू रहेगा? मतलब जो अभी ऑरेंज वाला डैमेज है हल्का सा, पूरा लाल नहीं है, है ना, बट थोड़ा सा ऑरेंज टाइप में है, तो ये रहेगा? तो यार इसका आंसर है हाँ रहेगा। ये जो ऑरेंज वाला डैमेज है ना ये रहेगा, बट जो हिट मार्क होता है ना जो रिमूव कर दिया गया था वो रिमूव्ड ही रहेगा। लाइक अभी मारते हो तो पटाखे छूटते हैं ना बॉडी से, पहले कैसे खून टाइप का इफेक्ट निकलता था, बट अगर आप अभी किसी को किल करते हो तो पटाखे निकलते उसमें से, तो यही पटाखा Free Fire India में भी निकलेगा यार। खून वाला इफेक्ट एक मज़ा आता था, बट यार सेफ्टी की भी बात है तो ऐसा नहीं कर सकते। Free fire को ना ऐसा कर देना चाहिए, तो मतलब ये मेरा ओपिनियन है कि जो 18 से प्लस वाले हैं ना, जो 18 अबव सिलेक्ट किए हैं, उनके लिए रेड डैमेज, ये ब्लड इफेक्ट, ये सब रिटर्न ला देना चाहिए था। एंड जो 18 से नीचे सिलेक्ट कर रखे हैं उनके लिए सही है ऑरेंज डैमेज या फिर पीला डैमेज उनको कर दो। ऐसे भी तो 3 घंटे खेलना उनको यार, उनको क्या ही फ़र्क पड़ता है। और जो बॉडी में पटाखे फूटते हैं वो उनमें डाल दो। एंड जो 18 प्लस वाले हैं, मतलब अगर आप 18 प्लस नहीं भी हो फिर भी 18 प्लस सिलेक्ट कर रखे हो, तो उनके लिए जो पुराना वाला Free Fire में रेड डैमेज था वो रिटर्न ला देते, मस्त प्लान था। But yes Free Fire India ने ऐसा नहीं किया तो क्या ही कर सकते। बाकी चलो यार जो है सो है। एंड अगर हम लोग बात करें ओल्ड चीज़ें रिटर्न को लेके, तो पहले ना जो लॉबी प्लांट होता था उसमें हमें डायमंड्स मिलते थे। एंड एक टाइम तो ऐसा ग्लिच आया था ना, अनलिमिटेड लॉबी प्लांट लगाता था मस्त लोग, एंड उससे मस्त मस्त डायमंड बहुत सारे वो लोग कर लेते थे कलेक्ट। बट आपको पता है अभी के टाइम पे हमें क्या मिलता है, leg pocket, gold, and gold भी ये नहीं हज़ार वजार नहीं भैया, दस पाँच ऐसे गोल्ड मिलते हैं यार। Free fire मजाक करते हो क्या? बट यस जो है सो है, ठीक है ना। तो पहले के टाइम पे डायमंड्स मिलते थे, तो क्या ये चीज़ वापस से रिटर्न आएगा? क्या हमें लॉबी प्लांट में वापस से डायमंड्स देखने को मिलेगा? नहीं भाई, देखो अभी Free Fire India को फ़र्क नहीं पड़ता गेम जैसा भी हो, उन्हें बस पैसे कमाने हैं, तो वो लोग फ्री में तो डायमंड देंगे नहीं। एंड एक और चीज़ आता था वॉच एड, एंड हमें डायमंड मिलता था, मतलब ऐड देखने के बदले हमें डायमंड मिलता था। तो यस भाई वो इवेंट भी कभी रिटर्न नहीं आएगा। ये सब एक मेमोरीज़ है यार, अब ये चीज़ कभी रिटर्न नहीं आएगी। एंड बात करें लॉबी की, देखो जो हमारे स्पॉन आइलैंड है ना, वेटिंग एरिया, वेटिंग आइलैंड, तो आपको पता है वहाँ पे कुछ चेंज ही नहीं हुआ है पिछले अराउंड पाँच महीने से, नहीं छः महीने से, छः महीने से सेम वेटिंग आइलैंड, मतलब कोई शर्म ही नहीं है भाई, कोई अपडेट ही नहीं देना इनको। पहले के टाइम पे वेटिंग आइलैंड में भी मज़ा आता था, पर अभी तो यार पूरे गेम में ही मज़ा नहीं आता, क्या ही कर रहा है Free Fire. बट यस बात करें तो भाई Free Fire India जब आएगा तो जो ओ बी जीरो वन का अपडेट होगा ना Free Fire India में, उसमें यस आपको अपडेट देखने को मिलेगा वेटिंग आइलैंड के अंदर भी। अब देखते हैं किस टाइप का चेंजेस होगा, क्योंकि देखो जब पिछले रैम्पेज, अभी रैम्पेज इवेंट आया ना वापस से, आएगा ना वापस से, पिछले रैम्पेज इवेंट में जो स्पॉन आइलैंड था, वेटिंग एरिया, आप एक बार सर्च करना यूट्यूब पर, मज़ा आ जाएगा, इतना मस्त था वो। चलो मैं ही दिखा देता हूँ। एंड ये वाली जो वीडियो है ना भाई, ये तो और भी ज़्यादा पुरानी है, मतलब पता है पहले वाला Free Fire ना अभी से ज़्यादा एडवांस था, मजाक से हट के बता रहा हूँ। अभी तो इन्हें बस पैसा चाहिए भाई, इनसे तुम इवेंट्स बुलवा दो, बस बस इवेंट लाएंगे ये लोग, और इनको कुछ काम नहीं है। ये नहीं गेम में थोड़ा ध्यान दे दे भाई। स्पॉन आइलैंड में कोई चेंजेस ही नहीं हुआ है ना, तो गेम के अंदर कोई चेंजेस कुछ आता ही नहीं है भाई, क्या बोलूँ मैं। बट यस मैंने आपको सब चीज़ बता दिया कि क्या क्या सिस्टम होने वाला है Free Fire में, Free Fire India में। तो I hope कि आप सब कुछ समझ गए होंगे। बाकी बस यार आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलता है ना आ, कल ही मिलेंगे, कल या फिर परसों, यार कल ही मिलेंगे यार, मैं बहुत आ, क्या बोलते हैं कांस्टेंट इंसान हूँ। बाकी चलो बाय यार, take care, love you all.